नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप सभी देख रहे हैं NMF news, मैं हूं आपके साथ चेतन पाठक। दीपावली से पहले भारत ने अपने पड़ोसी देश श्रीलंका को बेहद खास तोहफा दिया है। जी हां, सोलर रूफटॉप पैनल जो हैं वो दिए गए हैं और कई धार्मिक स्थलों में ये रूफटॉप जो पैनल हैं वो लगाए जाएंगे, जिससे जो बिजली की खपत है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी, क्योंकि रूफटॉप पैनल जो है वो जब लग जाएंगे तो जिस तरीके से ये तोहफा दिया गया है श्रीलंका के कुछ धार्मिक स्थलों को, ये बड़ा तोहफा माना जा रहा है भारत की तरफ से। ये जो तोहफा यहां पर दिया गया है, ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। श्रीलंका में भारत के जो उच्चायोग हैं, वहां के जो अफसर्स हैं, उनकी तरफ से ये कई धार्मिक स्थलों को ये तोहफा यहां पर दिया गया है। और जिसकी, जिसके तहत आपको बता दें कि एनर्जी पार्टनरशिप है भारत और श्रीलंका के बीच। इसके तहत श्रीलंका के कई धार्मिक स्थलों को ये रूफटॉप सोलर सिस्टम जो पैनल है वो दिए गए हैं। भारत सरकार के 17 मिलियन डॉलर यानी कि 143 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट के तहत श्रीलंका में अलग-अलग धर्मों के जो धार्मिक स्थल हैं उन्हें ये दिए गए हैं, जिसमें होकंदारा में स्थित बौद्ध मंदिर है, श्री अजनेर मंदिर है, सेंट एंथनी चर्च है और मुतवल जुमा मस्जिद को भी ये सोलर पैनल उच्चायोग की तरफ से सौंपे गए हैं। पूरे श्रीलंका में 25 मेगावाट के सोलर रूफटॉप सिस्टम करीब 5000 धार्मिक स्थलों में लगाए जाने का लक्ष्य जो है वो रखा गया है। श्रीलंका के सभी 9 राज्य और 25 जिलों में फैले इस प्रोजेक्ट को रिन्यूएबल एनर्जी की ओर एक कदम आगे बढ़ाने और ऊर्जा खर्चों को कम करने के उद्देश्य से डिजाइन किया गया है। और आपको बता दें कि भारत सरकार की योजना श्रीलंका में सालाना 37 मिलियन यानी कि 3.7 करोड़ यूनिट बिजली सप्लाई करेगी और श्रीलंका के पीपल सेंट्रिक एनर्जी ट्रांजिशन में अहम योगदान यहां होने वाला है। भारतीय उच्चायोग के मुताबिक इस प्रोजेक्ट में इन धार्मिक स्थलों की ऊर्जा पर होने वाला जो खर्च है उसमें कमी आ जाएगी। साथ ही इससे श्रीलंका की क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन को सशक्त करने में भी काफी जो है वो मदद मिलने वाली है। इस प्रोजेक्ट के अगले साल तक पूरा होने की उम्मीद भी है और इसी के साथ 5 सालों का मेंटेनेंस भी यहां पर इन रूफटॉप जो पैनल हैं उनके लिहाज से दिया जाएगा, जिससे लंबे समय तक जो है ये ठीक चलते रहेंगे, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं आएगी। और भारत की ओर से यह कोशिश भी की गई है, आ, ये इसलिए की गई है क्योंकि भारत जो है वो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को मानता है और श्रीलंका इससे जुड़ा हुआ है और भारत का फर्ज है कि अपने मित्र जो साथी देश हैं उनकी, आ, उनको साथ आगे बढ़ाना, और ये श्रीलंका क्योंकि हमारा पड़ोसी मुल्क भी है, इस चक्कर में और ज्यादा जो मदद है वो हमेशा ही भारत की तरफ से दी जाती रही। आपको बता दें कि पिछले दिनों जो नए राष्ट्रपति श्रीलंका के बने वो भारत दौरे पर कहीं ना कहीं आने की बात चल रही थी और ये कहा जा रहा था कि अब रिश्ते जो हैं श्रीलंका से अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि जब श्रीलंका में सरकार पलटी और जो हालात तब देखने को मिले, तब कहीं ना कहीं भारत से भी रिश्ते जो हैं वो खराब चल रहे थे। लेकिन सरकार अब नई है और नए राष्ट्रपति वहां पर हैं। कुछ समय पहले ही उन्होंने एक तरीके से शपथ ली है और उसके बाद भारत के साथ जो रिश्ते हैं वो कहीं ना कहीं अब अच्छे हो सकते हैं। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, जो श्रीलंका में उच्चायोग है भारत का, उनने ये तस्वीरें यहां पर जारी की हैं और एक बड़ा तोहफा श्रीलंका को दिया गया है। इसकी जानकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए सभी को दी गई है। अब ये खबर आपको कैसी लगी, क्या कुछ कहना चाहते हैं आप कि नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत जो भारत अपने पड़ोसी देशों को मदद करता है या फिर उनको अपने साथ आगे बढ़ाने का काम कर रहा है, उनका साथ कभी नहीं छोड़ता है, इस पर आप क्या कुछ कहना चाहते हैं? कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं और देखते रहें NMF news.